वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो भारत में रहकर के भारत की अस्मित्त और भारत के स्थित्व के साथ खिलवाड करना चाहते हैं जो लोग इस प्रकार का किर्ट्य कर रहे हैं उन्हें किसी भी भारत वासी को बरदास्त नहीं करना चाहिए मान एक ग्रह मंट्री से अमित्साजी ने देश की संसद में कस्मीर में धारा 370 और 35 ये को समाप्त करने की गोशना की थी और देश की संसद की मौर इस पर लगी थी और इसको पूरी तरह सम्विधान से 13370 को समाप्त करके आतंगबाद की ताबूत पर अंतिम केल्ड ठोकने का काम किया था अभी हाली में कॉंग्रेस और नेशनल कॉंफरेंस की जमो कस्मीर की सरकार ने अभी विधान सवा में एक प्रस्ताव पारिट कर दिया और ये प्रस्ताव पारिट किया है कि कस्मीर में हम फिर से 13370 और 35 ये फिर से लागू करेंगे 13370 जो समाप्त हो चुका है जो इत्यास के गर्थ में जा चुका है अब फिर से कस्मीर में कभी लागू नहीं हो सकता ये आतंगबाद की जड़ है अराजकता की जड़ है लाखो कस्मीरी पंडितों के कतलियाम की जड़ है ये अधारा 370 लाखो निर्दोस नाकरिकों के खून से सनावी उसनीवी अधारा है उत्रप्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आधिते नाथ ने गुरुवार को कांग्रेस और नेशनल कॉन्फरेंस पर निशाना साधते हुए अनुछे 370 और 35 ए को बहाल करने के दोनों दलों के आवान की कड़ी आलोचना की मुख्य मंत्री छट पूजा के अवसर पर यहां लच्मन मेला मेदान में अखिल भारतिय भोचपुरी समाज दुआरा आयोजित एक समारो को संबोधित कर रहे थे हाल हे में जम्व कश्मीर विधान सभा में इन अनुछेदों को बहाल करने का प्रस्ताव लाने के घटना करम का हवाला देते हुए उन्होंने दावा किया कि कांग्रेस और उसके सहयोगी दल देश और घाटी को फिर से आतनवाद की आग में धकेलना चाहते हैं वही सीम योगी आदिते नाथ ने आगे क्या कुछ कहा देखे वीडियो उन्हें किसी भी भारतवासी को बरदास्त नहीं करना चाहिए याद रखना 140 करोड भारतवासी जब एक जुट होकर कि एक स्वर से बोलते हैं तो पूरी दुनिया आपकी बात को सुनती है जब हम जाती मत और मजहब की आधार पर बटे होते हैं तो दुनिया भी आपको नजर अंदाच करती है एक स्वर से 140 करोड भारतवासी जब बोलेगा तो दुनिया की किसी देश की दुनिया की किसी भी ऐसे तत्त्त्त की का दुस्ताहस नहीं जो भारत की ओर टेड़ी नजरों से देख सके कोई नहीं देख सकता लेकिन जब हम आपस में ही बटे रहेंगे तो ये दुस पेड़ाम भी अमारे सामने आएंगे और उस महत्वपूर्ण मुद्दे की ओर में आपका ध्याना करसित करना चाहता हूँ याद करिए 5 अगस्त 2019 प्रधान मंत्री मोदी जी की पेड़ा से मान एग्रहमंट्री से अमित साजी ने देश की संसद में किस्मीर में धारा 370 और 35 ये को समाप्त करने की गोशना की थी और देश की संसद की मोर इस पे लगी थी और इसको पूरी तरह समविधान से धारा 370 को समाप्त करके आतंगबाद की ताबूत पर अंतिम कील ठोकने का काम किया था दुनिया ने भारत की ताकत का एसास किया पुरी दुनिया को लगा ये नया भारत है ये नया भारत किसी का नुकसान नहीं पहुँचाएगा लेकिन कोई छेड़ेगा तो उसको छोड़ेगा भी नहीं न जुकेगा न डिगेगा न हटेगा बलकि अपने रास्ते के अस्मित्ता और अस्तित्व की रक्सा के लिए सब कुछ निच्छावर करने को तयार होगा और हर हाल में भारत की एकतार खंडता को बनाए रखने के लिए जो भी कड़े से कड़े, कठिं से कठिं कदम उठाने की आओ सकता पड़े की उसको उठाने में हिचकेगा नहीं और यह कदम एक भारत मजबूद भारत के रूप में प्रधान मंत्री मोदी जी का कदम था जब कस्मीर में कॉंग्रेस के समय में सम्भिधान में बाबा साथ भीमराम बेट करके नचाने के बाबजूद धारा तीन सा सत्तर और ठड़िफाई वे जोड़ करके आतंगबाद का गड़ भारत को बनाने की कुछी चेष्टा 1952 में की गई थी और यह प्रावधान था कि यह अस्ताई प्रावधान होगा लेकिन कोई भी सरकार हिम्मत नहीं कर पाई मोदी जी ने हिम्मत दिखाई देश के हित में और धारा तीन सा सत्तर समात्त हुई वा कस्मीर आज एक बार फिर से भारत का स्वर्ग बन्य क्यों रग्रसर आज उस कस्मीर में बड़े बड़े इंफ्रास्टर्चर के कारे हो रहे हैं टनल बन रहे हैं एम्स आईएटी आएम जैसे संस्तान बन रहे हैं आज उस कस्मीर में लाखों की संख्या में टूरिस्ट फिर से जाना प्रारम हुआ है याद करिए वहाभी दिन हमने कस्मीर के अंदर देखा था जब इस दारा 370 के कारण कस्मीर में ब्यापक हिंसा होती थी कस्मीरी पंडितों को निसाना बनाया जाता था और वहाँ पर जिसने भी भारत के पक्स में कोई बोलता था उसका कतलियाम होता था सामीक नरसंगार होता था वह कस्मीर जिस कस्मीर में 1989 और 90 में लाखों की संख्या में कस्मीरी पंडितों को प्लैन करने के लिए मजबूर होना पड़ा था उस कस्मीर को सुरक्सा की गारंटी मोदी जी ने दी और कस्मीर में इसके लिए धारा 370 को समाप्त किया लेकिन बेन और भाईयों जब कस्मीर इस सुकत अनभूती के माध्यम से ये रास्तिय एकतार खंडता के साथ आगे बढ़ने के लिए कि तेय से वड रहा है और इस्तियों में अभी हाली में कॉंग्रेस और नेशनल कान्फरेंस की जमौ कस्मीर की सरकार ने अभी विधान सभाब एक प्रस्ता अपारित कर दिया और एक प्रस्ता अपारित किया है कि कस्मीर में हम फिर से 1370 और 35 ये फिर से लागो करेंगे बैन और भाईयों ये कांग्रेस और नेशनल कांफरेंस की विगठन कारी विक्रित मांसिकता को प्रदर्शित करता है ये बताता है के राश्टी एक्ता के साथ खिलवाड करके देश को फिर से आतंगबाद की भट्टी में जोकना चाते हैं पुरा देश कांग्रेस के इस विगठन कारी प्रदर्टी को देख रहा है और हम सब इसकी निंदा करते हैं और हम कांग्रेस के नित्रितों को भी कहते हैं कि कांग्रिस के नित्रित्तों को रस्त ये सुरक्सा के साथ खिलवाड करने से बाज आना चाहिए देश उन्हें स्विकार करने को अब तयार नहीं है कताई तयार नहीं है 12.370 जो समात पहुँ चुका है जो इत्यास के गर्थ में जा चुका है अब फिर से कस्मीर में कभी लागू नहीं हो सकता यह आतंगबाद की जड़ है अराजग्ता की जड़ है लाखो कस्मीर अ्कस्मीरी पंडितों के कतलियाम की जड़ है ए धारा 370 लाखो निर्दोस नाकरिकों के खोल से सनावई उसनीवी उधारा है जिसने कस्मीर के माध्यम से जिसने कस्मीर की सुगंद को मजभी उनमात के कोड में बदलने का काम किया था जिसने कस्मीर जैसे धर्ती के स्वर्ग को एक मजभी उनमात के कोड में बदल करके वरे कस्मीर की सावाजिक सद्भाव को तहस नहस करने का काम किया था ये धारा 370 और 35 ये कस्मीर के अंदर आतंगबाद का बेर हाउस बन गया था जिससे आतंगबाद बना परा था, खुराक पराप पराप्त कर रहा था लेकिन आज समाप्त करके जब कस्मीर मुख्यधारा के साथ जुड़ करके आगे काम कर रहा है उन इस्तितियों में जब्धान सवा में पारित ये प्रस्ताव उस बिगठन की भुको एक बार फिर से हम सबका धाना क Ortit करताई इन इस्तितियों में हम Congress ने तर्टों को कहना चाहेंगे कि National Conference और Congress मिलकर के जम्मू कस्मीर के अंदर जो कुछ कर रहा है यह देश उसे कतई स्विकार नहीं करेगा किसी भी स्थिति में स्विकार नहीं करेगा 140 करोड भारत वासी हर हाल में भारत की एक तारखन्ड़ता को मजबूती प्रदान करना चाहते हैं हर हाल में उसके एक तर्खंटा के पक्षदर है और जो कोई भी उसके साथ खिलवाड करेगा उसको मोतोड जबाब देने के लिए हर भारतवासी तयार होगा आज के सासर पर कॉंग्रेस को चटमा परो क्या उससर पर मैं कॉंग्रेस से ही कहूंगा कि वहाँ जम्मु कस्मीर बिधान सभा से पारितिस प्रस्ताओं के खिलाब स्वयंभी बोले अन्यता भारत मैं कॉंग्रेस की वही स्थिति हो जाएगी जो जम्मु कस्मीर में धारा 370 और 35 एकी हो चुकी है मैं एक बार फिर से जो ये पर्व लोक आस्ता के साथ साथ रास्तिय एकता एकात्मता रुखनता की प्रतीक है इस उसर पर मैं एक बार फिर से आप सब को छट महा पर्व की हिर्दे से बढ़ाए देता हो लोक आस्ता का या महा पर वो छट आप सब क्यों पर छटी माया की किर्पाद आप सब क्यों पर बनल रहे